नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का News Mantra में। मैं हूं आर के करना। तो देखो जी, सामने आपको दिख ही रहा है क्या लिखा हुआ कि India ने शिफ्ट किए 50,000 troops, 50,000 सैनिक India ने भेजे हैं। कहाँ पे? China border पे भेजे हैं। एक ऐतिहासिक मूव लिया है India ने, ठीक है। अब देखो जी क्या है इसमें, India ने ऐसा क्यों किया है, किस लिए किया है, है ना, ये बात भी तो जाननी जरूरी है। देखो साथियों, पिछले बार जो गलवान वैली में हुआ, ठीक है, गलवान वैली में जो पिछले बार हुआ, वहाँ पर उसको देखकर India ने बहुत सारी तैयारियां की हैं इस बार, ठीक है। India पूरी तरीके से रेडी है कि अब आने वाले हर सिचुएशन से India निपट सके, ठीक है। पिछले बार वहाँ पे हमारे कुछ सैनिक मारे गए, ठीक है, उनके भी कुछ सैनिक मारे गए। अब उसके बाद बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो हुआ हमारे तरफ से, उन्होंने हमारे कुछ सैनिकों को पकड़ के पीटा, तो हमने भी उनके कुछ जनरल्स या किसी, किसी को पकड़ा था, हमने आर्मी के कुछ सीनियर पोस्ट पे थे उसे हमने पकड़ा, कैप्टन को पकड़ के पीटा यहाँ पर। तो खैर India ने बहुत सारी तैयारी की है पिछले बार के हालात को देखकर, क्योंकि देखिए जब मुसीबत आती है तभी हम सीखते हैं, ये बात सच है। तो मुसीबत आई है तो हम सीखे हैं। अब एक और मुसीबत आई है अभी जम्मू में जो ड्रोन अटैक हुआ है, ठीक है, जम्मू में जो ड्रोन अटैक हुआ है उसको देखकर भी हमने कुछ ना कुछ तैयारी करनी ही होगी, ठीक है, क्योंकि जब ड्रोन अटैक होगा तब ही हम लोग कुछ कर पाएंगे। तो देखो जी साथियों, क्या है कि ये जो India ने कदम उठाया है, ठीक है, India has redirect at least 50,000 additional troops to border with China in a historic shift, ठीक है, toward of an offensive military posture against the world second biggest economy. दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी कौन सी है, ये देख लीजिए आप, China है, ठीक है, ये दुनिया की सबसे बड़ी इकोनॉमी है, दूसरी, दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमी है, कौन है, China, ठीक है। तो भारत ने China के सामने, China के खिलाफ बोलो, China के सामने भेजा। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ, ठीक है, कि India ने जो भेजा है 50,000, तब वहाँ पे टोटल कितने हो गए और चाइनीज वहाँ पे पहले कितने थे। देखिए साथियों, चाइनीज वहाँ पे सोल्जर टोटल 2 लाख है, ठीक है, 2 लाख वहाँ पर क्या है, 2 लाख जो है वहाँ पे चाइनीज सोल्जर ऑलरेडी वहाँ पे पहले से हैं। तब India को टेंशन थी क्योंकि 2 लाख पहुंच रहे वहाँ पर हैं, तो India में भी जाहिर सी बात है थोड़ा टेंशन होगा कि भाई क्या, क्या हो रहा है, क्यों, क्यों इतने इतने यहाँ पे सोल्जर जवान China अपने तैनात कर रहा है, ठीक है। तो India ने अपने 50,000 और सैनिक भेज दिए, ठीक है, 50,000 अपने सैनिक और भेजकर India ने भी वहाँ पे 2 लाख सैनिक तैयार कर दिए। तब India के भी 2 लाख, China के भी 2 लाख, तो आप समझ जाइए, मतलब इससे कुछ संकेत नजर आ रहे हैं, ठीक है, ऐसा बहुत लोगों का कहना है, ठीक है। हालांकि बहुत सारी रिपोर्ट वाले कह रहे हैं कि 60,000 भेजे हैं, पर एटलीस्ट, एटलीस्ट यहाँ पर कम से कम आपके 50,000 सैनिक तो गए हैं India के, सोल्जर गए हैं वहां पे, ठीक है साथियों।
अब देखिए India ने जो अपने 50,000 भेजे हैं, ये मतलब एक बहुत ही ऐतिहासिक मूव है ये, ठीक है। अब अब समझिए एक बात को कि ऐतिहासिक बदलाव है India का, ठीक है। अब चीन के साथ अपनी कम से कम 50,000 अतिरिक्त सैनिकों को वहाँ पे India ने भेजा है, ठीक है। और ये दु-, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकोनॉमिक कंट्री है China, ठीक है, है ना। और India ने एक बात तो साबित कर दी है कि India के पास China से, China का हर एक हमले का मुंह तोड़ जवाब है, ठीक है। India के पास China के हर एक हमले का मुंह तोड़ जवाब है। अभी China ने बीच में एक नया विमान लाया था जो रडार में नहीं आता था किसी भी तरीके से, ठीक है। तो China वहाँ पे कम से कम रगड़ के उसे टेस्ट कर रहा था, ठीक है, बॉर्डर के सामने, ठीक है। कम से कम छः, एक दो हफ्ते तक वहाँ पे उसने ट्राई किया, तो India को टेंशन हुई कि यहाँ पे ये मतलब रडार में आ ही नहीं रहा है, तो अब ऐसा क्या होगा, क्या करें इसे। तो बस डीआरडीओ भी है हमारे पास, उन्होंने एक O T G, O T H, sorry, O T H, O T H बना दिया, over the top horizontal radar, ठीक है। ये जो, ये जो रडार है इसने एक बार में ही कैप्चर कर लिया, ये 5000 किलोमीटर दूर तक ही कैप्चर कर सकता है, ठीक है। चलिए एक और एडिशनल जानकारी मैंने आपको दे दी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ये बात, ठीक है। तो India के पास China को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए हर चीज, ठीक है। ये कुछ और रिपोर्ट्स आप देख सकते हैं सामने में। India deploys fifty additional, deploys additional 50,000 troops fighter jets along China border, ठीक है। कुछ फाइटर जेट्स भी भेजे हैं India ने वहां पे China border के सामने, ठीक है। क्योंकि देखिए साथियों क्या है कि वहां पे जो मौसम होता है वहां का, ठीक है, है ना, वहां का जो मौसम होता है वो बहुत ही अलग मौसम है, ठीक है। वहां पे टिक नहीं पाते हैं लोग, हर कोई वहां पे इसको आप बोलोगे कि टिक जाएंगे, नहीं। चाइनीज सोल्जर्स को आदत नहीं है, ठीक है, चाइनीज सोल्जर्स को आदत नहीं है इतनी भारी भरकम जगहों पे रुकने की, वहां पे रुक के मतलब फाइट करने की, तो उनकी तो हालत खराब हो जाती है। अब बात रही इंडियन सोल्जर्स की, तो हमारे इंडियन सोल्जर्स को बहुत पहले से ही यहाँ पे ट्रेनिंग दी जा रही है, ठीक है, कि हम किसी भी तरह के मतलब ऐसे मौसम के में हम आराम से हम रह सके, ऐसे ठंड वाले मौसम पे हम आराम से रहकर युद्ध कर सकेंगे, इतनी हमें ट्रेनिंग दी जाती है स्टार्टिंग से, ठीक है, और दी गई है, जिसके कारण हमारे सोल्जर्स जो हैं वहाँ पे आप उन्हें छः छः महीने भी छोड़ दो तो वो आराम से रुक जाएंगे। पर वहाँ पे चाइनीज़ के सोल्जर्स हैं China के, है ना, वो कम आपके कम से कम बोलो तो आप एक महीने भी ठीक से टिक नहीं पाते, उन्हें ठंड रख देते, उन्हें ठंड कहते हैं, ठंड मार देना, तो उन्हें ठंड मार देती है उन्हें, ठीक है, उनसे रहा नहीं जाता वहाँ पे, ठीक है। ये, ये वहाँ की बहुत बड़ी दिक्कत है चाइनीज सोल्जर्स की, ठीक है। देखिए ये वहाँ पे आपने सुनी होगी आज से एक दो दिन पहले, China launches first bullet train, ठीक है, फर्स्ट बुलेट ट्रेन कहाँ पे, तिब्बत के सामने, क्लोज टू indian border, ठीक है। अब China ने क्यों किया, इसके पीछे का भी राज मैं आपको बता दूं, है ना। देखिए मैंने क्या कहा, वहां पे इनके सोल्जर्स टिक नहीं पाते, क्या नहीं हो पाते, टिक नहीं पाते वहां पे उनके सोल्जर्स, तो जिसके कारण इन्हें बहुत दिक्कत होती है, क्योंकि इनके पास पहाड़ है, पहाड़ी इलाका में ये तो पहली बात इन्होंने अपने सोल्जर्स को कभी ट्रेनिंग ही नहीं दी। और इनके यहाँ के एक रिपोर्टर ने लिख दिया कि दुनिया का सबसे बड़ा पहाड़ी क्षेत्र में अगर युद्ध करने वाला कोई देश है तो वो India है, तो उसे सजा दे दी। किन्होंने दे दी? तो ये देखो, ये ये China वालों ने, इन्होंने उसे सजा दे दी कि ये दूसरे कंट्री के बारे में, ऊपर दुश्मन देश के बारे में इतना तारीफ कैसे कर सकता है, ठीक है। तो साथ ही उन्होंने ये वहाँ पे पहला एक इलेक्ट्रिफाइड इलेक्ट्रिफाइड बुलेट ट्रेन बनाया है, ठीक है, है ना, वहाँ पे उस तिब्बत रीजन में, India border के बगल में। कहाँ पे? India border के बगल में। किस लिए बनाया है? देखिए एक तरफ से ये, मैं, अगर मैं आपको इनके तरफ से बोलूं, इनके देश के तरफ से, तो ये ठीक है, क्योंकि इन्होंने एक ट्रांसपोर्ट के लिए एक सुविधा बना दी अपने सोल्जर्स के लिए, क्योंकि इनके सोल्जर्स वहां पे टिक नहीं पाते, तो इन्होंने एक नियम बना लिया है कि दो लाख सोल्जर्स अभी तो इन्होंने वहां पे तैनात किए हैं, लेकिन इन्होंने नियम बनाया है इन लोगों ने कि वहां पर कम से कम एक महीने एक सोल्जर की टुकड़ी रहेगी, फिर एक महीने में वो सोल्जर्स की टुकड़ी वहां से घूम जाएगी और दूसरे टुकड़ी के एक, एक, एक हफ्ते तक, एक महीने तक आ जाएंगे वहां पे सोल्जर्स। माने एक महीने एक टुकड़ी, दूसरे महीने फिर दूसरी टुकड़ी आएगी, लेकिन एक एक महीने करके ही सब वहां पे टिके रहेंगे, समझे। तो मतलब एक सर्कल समझ लो आप, एक, एक महीने तक वहां पे टिकेंगे, तो उसके लिए टाइम वेस्ट ना हो, इसीलिए उन्होंने वहां पे एक बुलेट ट्रेन को, ये बुलेट ट्रेन को इसे वहां पे तैनात कर दिया गया है, ठीक है साथियों। ये पहला इलेक्ट्रिफाइड बुलेट ट्रेन है, ठीक है, जो तिब्बत में है, India के बॉर्डर के सामने। लेकिन इससे India के लिए भी थोड़ी दिक्कत है, क्योंकि ये वहाँ पे अपने सैन्य बल को, अगर मान लीजिए कल को युद्ध होता है, कल को कुछ भी अगर इस एरिया में अगर युद्ध होती है या कुछ भी दिक्कत होते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे ये अपने सोल्जर्स तुरंत तुरंत वहाँ पे बुला सकेंगे, पर India के पास उतनी अभी सुविधा नहीं है, ठीक है। तो हमें अपने देश में इसके ऊपर देखने पड़ेगी, देखनी पड़ेगी कि हमें और सुविधा बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही, एंड I hope आपको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, ठीक है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए, ठीक है। प्लीज़ आप लोग वीडियो, बहुत लोग वीडियो देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं करते, लाइक नहीं करते, शेयर नहीं करते, तो प्लीज़ अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा चैनल को, ठीक है। तो मिलता हूँ आपसे एक और लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।